देश विदेश की सच्छी खबर सच के साथ आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया नियूज गदरपुर के पास सरदानगर गाउं में एक बच्ची को टूमर होने के कारण कासीपूर होस्पीटल में एडमिट कराया गया लेकिन गरीब होने के कारण बच्ची के परिवार वाले सही से इलाज करा नहीं पा रहे थे वहीं खबर मिलते ही दिनेशपुर के टोनी गुरूप एंजियों ने मसीहा के रूप में बच्ची के इलाज के लिए आर्थिक मदद करके इनसानित का परिचे दिया है आज के दोर में इस तरह का कारे बहुती कम देखने को मिलता है इस दोरान टोनी शेरगिल एंजियों के अध्याक्स टोनी शेरगिल ने कहा कि गदरपुर के सरदार नगर गाउं में एक बच्ची को ट्यूमर होने के कारण काशिपूर अस्पताल में एडमिट कराया गया था वहीं जैसे ही हमें सूचना मिली है हमने अपने एंजियों के सदस्यों को लेकर पैसों का बंदोवस्त करके गरीब बच्ची के इलाज के लिए अस्पताल जाकर आर्थिक साहयता की उन्होंने कहा कि जैसे ही इस तरह की घटना होती है और हमें सूचना मिलती है तो हम अपने NGO के सदस्यों को लेकर उनकी आर्थिक मदद करने के लिए पहुच जाते हैं हमारे NGO गुरुप को पता लगा कि एक बच्ची को ट्यूमर है और उसकी घर की स्थिती बहुत कमजोर है और हम सभी भाईयों के सेयोग से वहां पहुच कर उनकी आर्थिक मदद करी देश विदेश की सची खबर सच के साथ आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया नियूज